हेलो students students जैसा कि आपने पिछली वीडियो में भी देखा होगा, हम अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं। तो वो वाली थोड़े इजी क्वेश्चंस थे तो ये वाले थोड़े मिड लेवल डिफ़िकल्टी के क्वेश्चंस हैं। तो देखिए इसमें variables एक्स और वाई और uh, ये जो कांस्टेंट की जगह पर है ये पी और क्यू और p minus q p plus q है। तो हमने इसी को सॉल्व करना है। तो इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। सबसे पहले हम ये जैसा कि आपको पता है कि सारा कुछ लेफ़्ट साइड में होना चाहिए राइट साइड में सिर्फ ज़ीरो होनी चाहिए। तो हम इनको चेंज करते हैं। P x plus q y sorry यहाँ पर माइनस आ जाएगा, इसको ब्रैकेट में ले लेंगे, ठीक है। इंडिविजुअली साइंस चेंज करने की जगह पर ये इजी होता है। तो यहाँ पर आया q x minus p y is sorry not is equal to, यहाँ पर ये ये लेफ्ट साइड में आ जाएगा तो ये भी माइनस फॉर्म में ले लेंगे, ठीक है। ये हमारी equations हो गई। तो फॉर्मूला आपको पता ही है, ए सी बी सी और ए बी, ठीक है, सॉरी बी सी बी सी और ए सी और ए बी, ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो बी सी से स्टार्ट करना है, तो बी ये है हमारे पास और सी ये है और ए ये है हमारे पास। तो क्या था हमारे पास यहाँ पर, देखिए वेरिएबल हम ले नहीं सकते, एक्स वाई तो लेना ही नहीं है, उसके साथ में जो भी है पी और क्यू। तो उससे पहले हमने x y x minus y और वन ऐसे लिखना है, इनकी अंडरलाइंस खींचनी है और बीच में इक्वल टू लिखना है। तो इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद हमने ये बी सी वाला करना है। तो बी ये है हमारे पास, यानी प्लस क्यू और माइनस पी, ठीक है, और सी है हमारे पास माइनस पी माइनस क्यू और minus p plus q. Okay, अब वाई में क्या है, वाई में है ए और सी, ठीक है, तो पी और क्यू और दूसरी साइड है माइनस पी माइनस क्यू और माइनस पी प्लस क्यू, और फिर ये आएगा ए बी, ठीक है, ए बी यानी पी अपॉन क्यू है और बी है क्यू अपॉन माइनस पी। तो ये ऐसे ही लेंगे हम। इसके बाद हम इसको फर्दर मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, ऐसे ऐसे साइंस लगाइए ऊपर से नीचे, ये इनके साथ मल्टीप्लाई होंगे, फिर ये नीचे से ऊपर, ठीक है, ये इनका प्रोसेस है। तो x लिखेंगे, अब ये q मल्टीप्लाई होगा किससे, माइनस p प्लस क्यू से, ठीक है, और ये बीच में माइनस लगेगा, और फिर ये माइनस पी मल्टीप्लाई होगा माइनस पी माइनस क्यू, ठीक है, ये लगाइए, और माइनस वाई, तो ये p मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस पी प्लस क्यू से, और ये फिर माइनस लगेगा बीच में, फिर ये क्यू आएगा, फिर ये माइनस पी माइनस क्यू आएगा इक्वल टू ये वन है, और ये आएगा पी और माइनस पी, बीच में माइनस लगेगा, ये आएगा क्यू और क्यू, ठीक है। तो ऐसे लिखने के बाद में नेक्स्ट हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे। अब ये मल्टीप्लाई कैसे होंगे, देखिए ये ये जो है क्यू ये दोनों से मल्टीप्लाई होगा, तो एक्स लिखेंगे ऐसे। तो ये आ, सबसे पहले तो इनका साइन चेंज कर देते हैं, तो क्यू इंटू माइनस पी, ठीक है, जब ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये साइन चेंज हो जाएँगे इसकी, तो ये हो जाएगा माइनस पी क्यू, और ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये भी माइनस का आ जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस क्यू स्क्वायर, ठीक है। अब ये माइनस है बीच में, इसके साइन हम बाद में चेंज कर लेंगे फ़िलहाल, तो आ, पहले इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं आपस में। Minus P into minus P, ये आ जाएगा माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये पी स्क्वायर आएगा और ये पी क्यू आ जाएगा, ठीक है। ये माइनस पी और ये प्लस हो जाएगा, प्लस इंटू माइनस ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा P Q minus P Q, ये यहाँ प्लस हो गया था, उसके बाद दोबारा से माइनस हो गया, ठीक है, ऐसे, ओके। आ, अब इनको भी मल्टीप्लाई कर लेंगे, P into minus P Q, ये माइनस पी क्यू है तो माइनस पी सॉरी पी है, तो ये माइनस पी स्क्वायर हो जाएगा, और उसके बाद ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो p इंटू माइनस क्यू, क्योंकि माइनस जो है बाहर है तो दोनों से मल्टीप्लाई होगा, तो माइनस पी क्यू आ जाएगा, ठीक है, ये भी ब्रैकेट में रहेगा ऐसे माइनस। तो अब ये जो है ये इनसे मल्टीप्लाई होगा, ये माइनस से माइनस पी हो गया, तो माइनस पी इंटू क्यू क्या आएगा, माइनस पी क्यू, और ये आएगा minus minus into minus plus हो गया, और Q square plus Q square ये आएगा। फिर ये वन वाला माइनस पी स्क्वायर माइनस ये प्लस ही है, तो ये माइनस क्यू स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, ये माइनस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो माइनस में आ जाएगा। अब उसके बाद आ, उसके बाद क्या आएगा हमारे पास, उसके बाद ये जो x है ये आएगा minus P Q minus Q square, ठीक है, और ये आएगा माइनस पी स्क्वायर और प्लस पी क्यू, ओके। और फिर इसके बाद ये आएगा, ये माइनस पी स्क्वायर है, या तो पहले सबसे पहले माइनस वाई लिखेंगे ऐसे, ये लाइन खींचेंगे, उसके बाद ये या माइनस पी स्क्वायर लिखेंगे इसको, तो minus P square minus P Q, ये प्लस में हो जाएगा इन दोनों, प्लस पी क्यू और माइनस क्यू स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद ये वन का तो ऐसे ही है, minus P square minus Q square, ठीक है, ये हो गया। अब ओके, तो इसके बाद देखिए क्या आता है यहाँ पर, पी क्यू ये माइनस का है, ये प्लस का है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये भी दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे x minus P square minus Q square आएगा, ऐसे ही ये y है, ये भी minus P square minus Q square आएगा, और a है minus P square minus Q square, ये सारे ही ऐसे आते हैं। तो इसके बाद इसका पेयर इसके साथ करेंगे, x equal to minus P square minus Q square, one ले लेंगे साथ में, one equal to minus P square minus Q square. ऐसे ही y लेंगे, minus y minus P square minus Q square is equal to minus P square minus Q square, ठीक है। यहाँ तक तो आपने नोट कर ही लिया होगा, नहीं तो वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिएगा। उसके बाद हमने क्या करना है, हमने इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो x की वैल्यू निकालनी है, इसीलिए x सिर्फ लेफ्ट साइड में रहेगा, बाकी सब कुछ हम राइट साइड में ले लेंगे। अब ये है, उधर जाके क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus P square minus Q square, ठीक है। अब ये जो y है ये भी ऐसे ही होगा, इसको भी हम लेफ्ट साइड में रखेंगे, बाकी सब कुछ राइट साइड में ले लेंगे, ठीक है, माइनस क्यू स्क्वायर। ओके, अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए हम अगर या तो वैसे ऐसे ही कैंसिल होता है, लेकिन अगर आपको कुछ इसमें डाउट है तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, माइनस कॉमन निकाल के P square plus Q square ऐसे रख सकते हैं, इंटू इनका भी माइनस कॉमन निकाल के P square plus Q square ऐसे रख सकते हैं, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, तो x आएगा वन, ठीक है। और ये जो y है इनका भी ऐसे ये दोनों कैंसिल होते हैं, ये इसके साथ कैंसिल होता है, तो ये वन आएगा, लेकिन हमें माइनस वाई नहीं, हमें y चाहिए, तो ये माइनस वन आएगा। तो ये जो है y माइनस वन आया है और x जो है वन आया है।